हेलो डियर फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारी इस छोटी सी जीके की वीडियो में। आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है हमारी NEIGHBORING COUNTRIES। फॉर श्योर सारे लोग जानते होंगे और जो लोग नहीं जानते हैं वो आज जान जाएंगे फॉर श्योर। पहली चीज़, बहुत ही बेसिक सी एक चीज़ आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ कि हमारे india का जो बॉर्डर लाइन है वो कोस्टल एरियाज से एंड लैंड एरियाज से कुछ कंट्रीज़ हैं जिनके साथ में शेयर करता है। मतलब बॉर्डर एरिया हमारा सी के थ्रू भी और लैंड के थ्रू भी कुछ कंट्रीज़ के साथ में अपनी बॉर्डर शेयर करता है। अब वो कंट्रीज़ बेसिकली कौन-कौन सी हैं? अफगानिस्तान, नॉर्थ में बिल्कुल सीधे चले जाएंगे तो अफगानिस्तान, उसके पैरेलल पाकिस्तान, इस तरफ China, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Sri Lanka, Maldives and Myanmar, ये बेसिकली हमारे, अ, NEIGHBORING COUNTRIES हैं। टोटल नंबर है 9, टोटल 9 कंट्रीज हैं जो हमारी NEIGHBORING COUNTRIES में इनको हम काउंट करते हैं। ठीक है, टोटल अगर पूछा जाए तो हमारी लैंड बॉर्डर कितनी है? अप्रॉक्सीमेटली 15,200। एक्यूरेट तो अभी मैं आपको नीचे बता दूंगा, लेकिन 15,200 किलोमीटर्स हम हमारी लैंड बॉर्डर मानते हैं। और अगर हमारी कोस्ट लाइन की बात करें, कोस्ट लाइन मतलब भारत का जो ये समुद्री तट है ये कितना है, तो दैट इज 7,516.6। ठीक है, तो fif-, 7,516.6 किलोमीटर्स हमारा कोस्ट लाइन है। तो टोटल कितनी NEIGHBORING COUNTRIES है आपको याद रखना है 9। कितने, अ, कौन-कौन सी कंट्री हमारी बॉर्डर शेयर कर रही है लैंड एरियाज पे? 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है। और ये बांग्लादेश जो है सी बॉर्डर भी है, बंगाल की खाड़ी, और हमारे लैंड बॉर्डर भी है। ठीक है, सो ये वाली चीजें। अब हम एक एक करके इन कंट्रीज के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ठीक है, जस्ट वेट। देखिए, so you need to see this map. सबसे पहले एक बार मैप को देख लेते हैं अपन। ओके, शैल वी स्टार्ट? देखिए, सबसे पहले अगर हम नॉर्थ से शुरू करते हैं तो ये वाला जहां पे मैं मार्क कर रहा हूं, प्लीज थोड़ा सा फोकस करिएगा। सो ये हमारा basically initial stage land areas के अंदर बात करें तो हमारी लैंड बॉर्डर है, किसके साथ में है? सबसे पहले यहां से शुरुआत करते हैं पाकिस्तान के साथ। फिर ये देखो अफगानिस्तान का केवल ये हिस्सा है जो अफगानिस्तान के साथ कनेक्ट हो रहा है, इतना छोटा सा, तो अफगानिस्तान भी कहीं ना कहीं हमारा NEIGHBORING COUNTRY है। फिर अगर इधर आ जाएंगे अपन तो ये नेपाल आ जाएगा, नेपाल के ऊपर ये चाइना पड़ रहा है, ये पूरा चाइना का रीजन है। फिर ये भूटान आ जाएगा, और देखो ये वाला एरिया है, ये वाला बांग्लादेश। ओके, सो यहाँ पे बंगाल की खाड़ी से हम पानी वाला जो कोस्ट लाइन है, बॉर्डर है, वो भी शेयर कर रहे हैं। बाकी इसके साथ मैक्सिमम हमारा जो लैंड एरिया है, और ये बात और याद रखना, बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा हम बॉर्डर हमारी शेयर करते हैं। इधर आ जाएंगे तो ये सेवन सिस्टर वाले रीजन से म्यांमार को हम, आ, हमारा NEIGHBORING COUNTRY देखते हैं। ठीक है, चलिए अब आ जाइए आप, इनको एक एक करके अपन देख लेते हैं, डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अफगानिस्तान।
अफगानिस्तान की कैपिटल पहले तो काबुल आप याद रखेंगे, और टोटल बॉर्डर लेंथ के बारे में बात करें तो that is approximately 106 kilometres, 106 kilometre की बॉर्डर हम इसके साथ शेयर करते हैं। ये कई बार आपसे पूछ लेता है कि कौन-कौन से स्टेट आपके देश के कौन-कौन सी कंट्री के साथ में अपनी बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पर केवल लद्दाख है जो हम अफगानिस्तान के साथ देखते हैं, यूनियन टेरिटरीज में कन्वर्ट हुआ जे एंड के एंड लद्दाख, ठीक है। सो हमारा लद्दाख जो, अ, अफगानिस्तान के साथ में अभी बॉर्डर शेयर कर रहा है। फिर बांग्लादेश के साथ हम जाते हैं तो ढाका, ये वाला थोड़ा सा आप याद रखना, वेस्ट बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और आसाम सबसे ज़्यादा, that is 4000 approximately 4097 kilometres हम शेयर कर रहे हैं। भूटान, भूटान का कैपिटल क्या है? थिम्फू। क्या है? थिम्फू। अच्छा, बांग्लादेश की ढाका है, और अगर इसकी करेंसी की बात करें तो टका, टक्का, या कई जगह पर इसको टाका भी कहा जाता है, ठीक है। तो बंगाली भाषा में जो रुपया होता है वो टका कहलाता है, कई जगह पे टंका भी कहते हैं इसको। ओके, सो बांग्लादेश का ढाका हो गया, मैंने इसके बारे में आपको बता दिया, आपको थोड़ा सा ये वाला भी पोर्शन याद रखना पड़ेगा। भूटान का थिम्फू हो गया, और ये लगभग 700 किलोमीटर की बॉर्डर शेयर करता है। भूटान बहुत ही छोटा सा है अपने आप में, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और आसाम के साथ। ओके, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज्यादा स्टेट, अभी आप मेरे को कैलकुलेट करके बताना कि सबसे ज्यादा बड़ी बॉर्डर लाइन तो बता दी, कौन से स्टेट कौन सी कंट्री के साथ में बॉर्डर शेयर करते हैं, एक तो ये आप याद कर लीजिएगा अभी कैलकुलेट करके खुद ही, और दूसरा कौन से स्टेट के साथ में कौन से स्टेट बॉर्डर ज्यादा लग रही है ये भी आप याद कर लेना। ये तो हम इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन की बात कर रहे हैं, स्टेट बॉर्डर कौन से स्टेट की सबसे ज्यादा है, मतलब मैं ये जानना चाह रहा हूं, आप मुझे बताएंगे कि कौन सा ऐसा भारत का स्टेट है जो मैक्सिमम स्टेट्स के साथ में अपनी बॉर्डर शेयर करता है, सबसे ज्यादा स्टेट बॉर्डर किसकी है। नेक्स्ट नेशन की बात करें तो चाइना, बीजिंग इसकी कैपिटल है, and that is on second place, जो 3488 किलोमीटर्स, अ, ब्रॉडर अपना बॉर्डर लाइन रखता है। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। इसमें जो लद्दाख वाला रीजन है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है चाइना के साथ में, क्योंकि यहीं से होते हुए कैलाश मानसरोवर तक हम लोग पहुंचते हैं, ठीक है। फिर म्यांमार, यहां पर म्यांमार की आपको दो कैपिटल देखने को मिलेगी, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है। यहां पर देखो म्यांमार का जो कैपिटल है वो दो यहां पर बताए गए हैं, ठीक है। सो यहां पे पहला जो कैपिटल है ये है नाइपिडोर, ठीक है, नाइपिडोर, और दूसरा जो है वो है यंगून, जिसको आप रंगून भी कहते हैं, और पुराने कई सारे सॉन्ग्स में आपने सुना भी होगा, मेरे पिया गए रंगून, तो ये वही वाला रंगून है, ठीक है। तो ये रंगून कह दो या इसको यंगून कह दो, ये सिमिलर है। यहां पर क्या था, पहले जो कैपिटल हुआ करती थी म्यांमार की वो पहले रंगून या यंगून हुआ करती थी, उसके बाद में 2005 के बाद में ये जो कैपिटल है इसकी कन्वर्ट हो गई और याइपीडोर इसको रखा गया है। इसके टोटल बॉर्डर हमारे साथ शेयर होती है एक हज़ार छह सौ तिरसठ, सॉरी, एक हज़ार छह सौ तैंतालीस। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम एंड मणिपुर के साथ में म्यांमार अपनी बॉर्डर शेयर करता है। अगर मैप आपने अच्छे से देखा है ना तो ऑटोमेटिकली सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी। अब आ जाओ यहां पे नेक्स्ट चीज, ठीक है। मुझे आप बताएंगे, यहां पे मैं पहले ही निकाल देता हूं अलग से कि श्रीलंका की कैपिटल क्या है, क्या ये अलग है, कोलंबो है या अलग है कोई सी, कंफर्म करना मुझे है ना इसका। पाकिस्तान का इस्लामाबाद, इसकी तो बात ही क्या करें, इससे तो अपना दूर दूर तक नाता नहीं है, और वैसे देखा जाए तो बहुत ही गहरा नाता है पिता पुत्र का, परंतु इग्नोर करना इस बात को, मजाक था। नेपाल, नेपाल की काठमांडू आ जाएगी, और यहां पर आपको याद रखना है श्रीलंका और मालदीव्स के साथ में हमारी सी बॉर्डर है, ठीक है। अ, बस इतना ही इसमें आपको याद रखना है। दो तीन चीजें और इसमें बता देता हूं आपको मैं। श्रीलंका वाला किस्सा थोड़ा आपको इंपॉर्टेंटली समझना पड़ेगा, क्योंकि अभी श्रीलंका में क्राइसिस चल रहा है इकोनॉमिकल। सो प्रोबेबिलिटी यही है कि क्वेश्चन अगर पूछता है तो आपसे श्रीलंका का पूछेगा। यहां के जो प्रेसिडेंट हैं गोटाबाया राजपक्षा, और आपको थोड़े दिन पहले हमने शॉर्ट बना के बताया था कि यहाँ के प्राइम मिनिस्टर चेंज हो गए हैं, मुझे कमेंट करके आप बताएंगे नया प्राइम मिनिस्टर कौन बना है, ठीक है। चीफ जस्टिस, इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज अगर आपने क्लास टेंथ पढ़ा है तो ऑटोमेटिक आपको पता होगा। कितनी स्टेट है ये आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। इसके अलावा इनकी करेंसी क्या है, इनके यहाँ पर भी रुपी चलता है, जैसे अपने यहाँ रुपया चलता है वैसे इनके यहाँ पर भी रुपया चलता है। इनका नेशनल गेम क्या है, वॉलीबॉल। और ऐसे ही आपको दो तीन चीज़ें जो हमारी पीडीएफ में आपके पास में अवेलेबल होगी वो आपको देखनी है। इंटरेस्टिंग फैक्ट इसमें जो जानने की बात है वो ये है कि यहां पर बौद्धिज्म एंड हिंदुइज्म, इसके अलावा यहां पे मुस्लिम्स भी हैं, लेकिन इसके अलावा भी यहां पर भाषा के आधार पर आपको बहुत चेंजेस देखने को मिलते हैं जो क्लास टेंथ में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। यहाँ सिंगला कम्युनिटी है, एक सिंगला कम्युनिटी के बारे में आपको थोड़ा सा अच्छे से याद रखना है। तो इस तरह से आप इन सब चीज़ों को, इन सभी के प्रेसिडेंट ज़रूर याद कर लीजिएगा, इनके प्रेसिडेंट और इनकी कैपिटल आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। सो ये पीडीएफ हम आपके साथ शेयर करेंगे, मोस्ट प्रोबेबली आपको सारी चीज़ें इससे क्लियर हो जाएगी। मैं अपडेटेड पीडीएफ ज़रूर दूंगा आपको, जिससे कि आपको ज़्यादा दिमाग लगाना ना पड़े। Thank you so much for watching this video. Hopefully आपको ये वीडियो पसंद आएगा। Thank you.